अल्मोड़ा जनपद में बारिश का दौर लगातार जारी है, जिसके चलते प्रधानमंत्री सड़क योजना के अंतर्गत बनाई गई दर्जनों सड़कों की हालत खस्ता है। बीते दिनों हवालबाग विकास खंड सोलागिया में बारिश से ग्रामीण इलाकों में सड़क का मलबा लोगों के मकानों में आने से मकानों के लिए खतरा बना हुआ है। पीएमजीएसवाई के अधिकारियों को कई बार बताए जाने पर भी कोई सुनवाई नहीं हो रही है, जिसको लेकर ग्रामीणों में रोष व्याप्त है। वहीं ग्राम प्रधान सुंदर सिंह ने बताया कि मनान सोलागिया मोटर मार्ग की दीवारें टूट गई हैं, जिसका मलबा उनके मकानों तक पहुँच गया है, जिससे उनके मकानों को खतरा बना हुआ है। उन्होंने बताया कि पीएमजीएसवाई के अधिकारियों को कई बार कहने के बाद भी उनकी सुनवाई नहीं हो रही है, जबकि उनके आवासीय मकान खतरे की जद में आ गए हैं।
मनान सलिंगिया मोटर मार्ग का कार्य अभी जो चल रहा है, विगत कुछ दिन से हो रही भीषण बारिश की वजह से सिलिंगिया के पास रोड का हिस्सा टूट के नीचे मकानों तक पहुँच गया है, जिससे नीचे रह रहे मकान वालों को काफ़ी खतरा उत्पन्न हो गया है। मैं जिला प्रशासन व पीएम पीएमएसवाई वालों से यह निवेदन करता हूँ कि जल्द से जल्द उस कार्य को कीजिए, करने की कृपा करें, जिससे नीचे रह रहे लोगों को कोई खतरा उत्पन्न ना हो।
वहीं पीएमजीएसवाई के अधिकारी अभियंता बी आर आर्या ने बताया कि जनपद में बरसात के कारण छियालीस सड़कें टूट चुकी हैं, जिसमें दो करोड़ का नुकसान हो गया है, जिसके लिए बजट मंगाया गया है, जल्द ही कार्य किया जाएगा।
देखिए, जो विगत सत्रह जून की मध्यरात्रि से जो बारिश हुई है लगातार तीन चार दिन, उसमें हमारे जो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना की अंतर्गत जो सड़कें बनी हुई हैं, उनमें करीब छियालीस सड़कें इस समय जो हैं बंद हैं और उनको खोलने के लिए हमें करीब 25 लाख की आवश्यकता है। और मार्गों में जो दीवारें इत्यादि क्षतिग्रस्त हुई हैं, पैरापेट क्षतिग्रस्त हुई हैं, नालियाँ चोक हो गई हैं, तो उनको पूर्व अवस्था में लाने के लिए हमें करीब 205 लाख की आवश्यकता होगी।
तो क्या इसका इस बारे में शासन को अवगत करा दिया गया है?
नहीं, इसकी रिपोर्ट दिन प्रतिदिन जाती है और इसका आगणन हम लोग गठित कर रहे हैं और शीघ्र ही आगणन गठित करके हम शासन को या जिलाधिकारी को इसको प्रेषित कर देंगे।
बता दें कि इन दिनों पहाड़ी क्षेत्रों में बारिश लगातार कहर बरपा रही है, जिसकी वजह से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। बारिश के चलते लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। पंजाब केसरी टीवी के लिए अल्मोड़ा से निर्मल उप्रेती की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएँ। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।